Hello everyone, welcome back to Nayanshri classes and this is Nayanshri and आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने घरों में बिल्कुल सुरक्षित होंगे। आज के इस वीडियो में हम CTET July 2023 Notification के बारे में कंप्लीट discussion करने वाले हैं। हालांकि नोटिफिकेशन को लेकर मैं कल भी आप सभी के साथ एक discussion कर चुकी हूँ, पर यहाँ पर इस वीडियो में हम एक कंप्लीट discussion करेंगे जिसमें हम CTET Notification के बारे में जानेंगे कि आपका जो फॉर्म है ये आप कब से फिल कर सकते हैं, साथ ही साथ किस किस तरीके से आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फ्रेशर्स जो हैं, मतलब जो स्टूडेंट पहली बार इस एग्ज़ाम को देने वाले हैं, तो उनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है आपका जो फॉर्म है उसको फिल करने में, तो उनको इसमें बहुत हेल्प मिलेगी कि किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है, लैंग्वेज किस तरीके से आपको चूज़ करना है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम सेंटर आपकी चॉइस जो है आपके आपके हिसाब से होगा या फिर आपके हिसाब से एग्जाम सेंटर नहीं मिलेगा। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे Eligibility क्राइटेरिया क्या होने वाला है, पेपर वन के लिए Eligibility क्राइटेरिया क्या होगा एंड पेपर टू के लिए आप क्या क्या होगा। एक जो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है वो बीएड वाले स्टूडेंट्स को लेकर है कि क्या इस बार बीएड वाले जो स्टूडेंट हैं CTET पेपर वन में अप्लाई कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे, तो इस पर भी हम discussion करेंगे। नेक्स्ट है हमारा कि मोड ऑफ एग्जाम इस बार क्या होने वाला है। लास्ट बट not least हम यहाँ पर syllabus के बारे में discussion करेंगे कि इस बार syllabus चेंज हुआ है या फिर नहीं हुआ है, और अगर हुआ है तो फिर इस बार syllabus क्या होने वाला है। ओके, सो एक कंप्लीट discussion इस सिंगल वीडियो में रहेगा और आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखिएगा तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। बाकी मैं CTET के लिए आप सभी को पढ़ाऊंगी। सबसे पहले मैं ईवीएस से शुरुआत करूँगी, बट ये हमारा आगे का discussion है कि किस तरीके से हमें प्लानिंग करनी है CTET के लिए, और आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं पहले उसको डिस्कस करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो आपका CTET का पब्लिक नोटिस जारी किया गया था वो आप देख सकते हैं, ये ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल का है, बट ये ट्वेंटी सेवन को आपका जो है पब्लिश हुआ है, देख सकते हैं आप इसमें। तो ये आपका CTET का सेवनटीन्थ एडिशन है, ठीक है। ये जो आपका एग्ज़ाम है C B, C B S E के द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है, आप सभी को पता है। इसमें दो पेपर होते हैं, paper one for primary level and paper two for upper primary level. अब यहाँ पर बात आती है कि किस तरीके से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो फ्रेशर्स अच्छे से सुनिएगा, जो सी CTET की ऑफिशियल वेबसाइट है C TET dot N I C dot in, आप वहाँ पर जाइएगा। तो जैसे आप वहाँ पर जाएंगे तो आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा, apply for CTET July 2023। तब आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको नेक्स्ट पेज खुलकर दिख जाएगा और यहाँ से जाके आप न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करिएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अपना करना होगा। आप अपना नाम, अपने फादर का नाम, अपनी मदर का नाम फिल करिएगा। उसके बाद आगे जो जो चीज़ें आपसे पूछी जाएँ वो आप सारी फिल कर सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर एक जो लैंग्वेज को लेकर कन्फ्यूज़न होता है, तो देखिए लैंग्वेज में आपको यहाँ पर ट्वेंटी लैंग्वेजेस दी जाती हैं। अब उन ट्वेंटी लैंग्वेजेस में से आप अपनी इच्छा से कोई सी भी लैंग्वेज चूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप हिंदी और इंग्लिश ही चूज़ करें। ओके, तो ये लैंग्वेज को लेकर discussion हो गया। अब यहाँ पर हम बात करते हैं एग्ज़ाम सेंटर को लेकर। देखिए एग्ज़ाम सेंटर को लेकर अभी तक यही है कि आपका जैसे पिछली बार हुआ था कि F C F S follow किया गया था। एफ सी एफ एस यानी कि फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, जो पहले आएगा उसको पहले सर्व किया जाएगा, यानी कि जिसने पहले फॉर्म फिल किया होगा तो उसको उसकी चॉइस के हिसाब से, उसको उसकी इच्छा के हिसाब से एग्ज़ाम सेंटर मिलेगा। और जो लेट फॉर्म फिल करेगा, जो लेट करेगा तो आप सभी को पता है कि फिर उसको जो है आपका उसकी मन का जो सेंटर है वो नहीं मिलेगा। एक चीज़ मैं बताना भूल गई, इस फॉर्म को आप ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अप्रैल यानी कि कल वाली डेट से लेके आप ट्वेंटी सिक्स ऑफ मई तक फिल कर सकते हैं, ठीक। तो एग्जाम सेंटर की बात हो गई कि आप जितना जल्दी फॉर्म फिल कर लेंगे तो उतना आपके लिए ही बेनिफिट होगा, अदरवाइज़ फिर आपको भागना पड़ जाएगा। तो अच्छा होगा कि आप जो है यहाँ पर पहले ही फॉर्म फिल कर लें। वैसे भी जैसे ही लेट होता है तो आपका फिर साइट पर प्रॉब्लम हो जाती है, सर्वर डाउन होता है तो फिर आपका फॉर्म फिल होने में भी प्रॉब्लम होती है। बेस्ट होगा कि आप पहले ही फिल कर लें। नेक्स्ट होता है आपका Eligibility क्राइटेरिया। देखिए आप सभी को पता है कि आपके CTET में दो एग्जाम होते हैं, ठीक। पेपर वन होता है आपके प्राइमरी लेवल के लिए और पेपर टू जो होता है वो आपके अपर प्राइमरी लेवल के लिए होता है। पेपर वन के लिए अगर मैं देखूं तो सबसे पहले तो यहाँ पर एक चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो है आपका कि चाहे आप पेपर वन में अप्लाई कर रहे हैं चाहे आप पेपर टू में अप्लाई कर रहे हैं, अगर आप अपियरिंग स्टूडेंट भी हैं डिप्लोमा में या डिग्री में, देन आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। आपका यहाँ पर अलाउ किया गया आप सभी को एन सी टी ई के द्वारा कि आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं अगर आप अपीयरिंग हैं तो, ठीक। तो आप यहाँ पर इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ओके। अब हम यहाँ पर डिस्कस डिस्कस करते हैं पेपर वन के लिए। तो अगर आपके पास सीनियर सेकेंडरी 50% मार्क्स के साथ है और डिप्लोमा है आपका, बी एल एड है, तो आप यहाँ पर पेपर वन के लिए एलिजिबल हैं। या फिर अगर आपके पास ये नहीं है तो ये होगा सेकेंडरी विद आपका जो है 45% मार्क्स एंड डी एल एड होगा आपका टू ईयर का, तो ये आप कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो आपके पास ये होगा senior secondary 50% marks and आपका डिप्लोमा इन स्पेशल एजुकेशन। अगर ये नहीं है तो लास्ट तो है ही फिर आपका कि आपके पास ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स एंड आपका बी एड यहाँ पर होना चाहिए, ठीक। अब ये पेपर वन के लिए होगा। पेपर टू के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं सीनियर सेकेंडरी आपका 50% के साथ होना चाहिए या फिर आ, साथ ही साथ यहाँ पर आपका बी एल एड होना चाहिए, बी एस सी एजुकेशन या फिर बी ए एजुकेशन आपका होना चाहिए, ठीक। या फिर आपका होना चाहिए ग्रेजुएशन प्लस आपका टू ईयर डी एल एड होना चाहिए। अगर ये नहीं है तो ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स या फिर आपका जो है वन ईयर का बी एड। अब देखिए पहले आपका वन ईयर का बी एड होता था तो वो उसी के लिए है, ठीक। या फिर आपका graduation with 50% marks and आपका टू ईयर का बी एड का जो आपका डिग्री है वो होना चाहिए, ठीक। ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स और आपका वन ईयर का बी एड या फिर B L Ed and special education ये आपका होना ही चाहिए, ठीक। इनमें से कुछ एक आप फॉलो करेंगे ही, जो भी आपका यहाँ पर जो क्राइटेरिया फुलफिल कर रहा होगा तो आप फॉर्म फिल कर लेंगे, ठीक। और अपीयरिंग है तब तो आप दे ही सकते हैं, मैं इस पर पहले भी बोल चुकी हूँ। सबसे बड़ा कन्फ्यूज़न अपीयरिंग वालों को ही होता है, न्यू स्टूडेंट्स को। तो आप जो अपीयरिंग स्टूडेंट हैं वो आप आसानी से इस फॉर्म इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर आता है नेक्स्ट मोड ऑफ एग्ज़ाम। तो मोड ऑफ एग्ज़ाम की अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो देखिए अभी आपका जो CTET का पेपर है वो आपका सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होने लगा है, जिसमें आपको एक सिस्टम दिया जाएगा और उसी सिस्टम पर आपका एग्ज़ाम होता है। उस सिस्टम में आपने जो लैंग्वेज चूज़ की होती है, अब यहाँ पर लैंग्वेज की बात मैं इस ये नहीं कर रही हूँ कि आप जो लैंग्वेज यहाँ पर चूज़ कर रहे हैं, जैसे आप हिंदी और इंग्लिश दोनों ही देख सकते हैं पेपर में, कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको। लेकिन जो आपने लैंग्वेज चूज़ की है, सब्जेक्ट में जो आपने चूज़ किया है वो आपको वही मिलेगा। देखिए CTET में आपका जो है यहाँ पर पेपर वन में पांच सब्जेक्ट होते हैं, ठीक। उन पांच सब्जेक्ट में आपका दो लैंग्वेज होती हैं, language one and language two. तो मैं इन लैंग्वेज की बात कर रही हूँ, सब्जेक्ट वाले लैंग्वेज की। तो जो लैंग्वेज आपने फॉर्म फिल करते टाइम चूज़ की होंगी वही आपको ऑटोमेटिकली आपके सिस्टम पर दिखेंगे, आपको कुछ भी नहीं करना है, ठीक। तो वो आपको वहाँ पर एज अ सब्जेक्ट मिल जाएंगे ऑलरेडी, ठीक है। तो ये आपका हुआ मोड ऑफ एग्जाम के बारे में। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं syllabus के बारे में। देखिए, अगर मैं बात करूँ syllabus की, तो आपका मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर किया था कि अगर सीबीएसई इस एग्ज़ाम को कंडक्ट नहीं कराती है देन चांसेस हैं आपका कि syllabus आपका चेंज हो सकता है। बट आपका जो है सीबीएसई के द्वारा ही इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाया जा रहा है, अभी तक तो यही है। तो आपका syllabus चेंज नहीं हुआ है, syllabus आपका जैसा पहले था वही रहेगा। तो syllabus को लेकर हालांकि मैंने एक वीडियो बनाया है, तो आप जैसे यूट्यूब पर सर्च करेंगे कि CTET syllabus by Nayanshri classes, तो वो आपका ऑटोमेटिकली आपको दिख जाएगा, तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। बाकी मैं यहाँ पर एक बार डिस्कस कर देती हूँ। syllabus की अगर मैं बात करूँ तो आपके दो पेपर होते हैं। पेपर वन में आपके जो हैं कितने सब्जेक्ट होंगे, पाँच, और पेपर टू में भी आपके पाँच सब्जेक्ट होते हैं। पेपर वन आपका वन फिफ्टी मार्क्स का होता है और इसमें आपके पांच सब्जेक्ट जो होते हैं वो आपका प्रत्येक थर्टी मार्क्स का होता है, ठीक है। थर्टी मार्क्स के आपका प्रत्येक सब्जेक्ट होता है। अब इस तीस मार्क्स में आपको याद रखना है कि आपके पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस होते हैं आपके फैक्चुअल, और आपके पंद्रह नंबर की पेडागोजी होती है। हर सब्जेक्ट में आपका यही है, ठीक है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। और सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, तो अगर मैं डिस्कस करूं तो पेपर वन में जो आपके सब्जेक्ट हैं वो आपका सबसे पहले तो यहाँ पर आता है आपका साइकोलॉजी, ठीक है, जो मेन रोल प्ले करता है आपका जब आप टीचर बनने वाले हैं तो सबसे मेन जो सब्जेक्ट है वो आपका साइकोलॉजी यानी कि सीडीपी होता है। तो आपका सीडीपी अच्छे से प्रिपेयर होना चाहिए, ठीक। तीस मार्क्स का आपको सीडीपी आएगा जिसमें आपका पंद्रह नंबर का पेडागोजी होता है। नेक्स्ट आपका जो सब्जेक्ट होता है वो आपका मैथ्स होता है जिसमें आपका पंद्रह नंबर का पेडागोजी होगा। नेक्स्ट आपका ईवीएस होता है, उसमें भी आपके पंद्रह नंबर की पेडागोजी होगी। नेक्स्ट आपका होता है लैंग्वेज वन जिसमें आपकी पंद्रह मार्क्स की पेडागोजी होगी। और आपका नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो है आपका लैंग्वेज टू जिसमें आपकी पंद्रह नंबर की पेडागोजी होती है, ठीक। तो ये आपने जान लिया कि आपके सब्जेक्ट क्या क्या हैं। मैं एक बार यहाँ पर लिख देती हूँ। यहाँ पर आपका सीडीपी रहता है और यहाँ पर आपका मैथ्स रहता है, फिर यहाँ पर आपका ईवीएस रहता है और यहाँ पर language one and language two रहती है। ये दोनों लैंग्वेज आप अपनी इच्छा से चूज़ करते हैं। बीस लैंग्वेज आपको दी जाती हैं। इन बीस लैंग्वेज में से आप जो सब्जेक्ट के तौर पर यहाँ पर चूज़ करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। हिंदी चूज़ कर सकते हैं, लैंग्वेज वन, इंग्लिश टू, और लैंग्वेज टू में आप इंग्लिश। पेपर टू भी अगेन आपका वन फिफ्टी मार्क्स का होता है। इस वन फिफ्टी मार्क्स में आपसे थर्टी मार्क्स का तो सीडीपी पूछा जाता है। सीडीपी यानी कि child development and pedagogy, child development and pedagogy, ठीक। बाकी आपसे यहाँ पर थर्टी मार्क्स में लैंग्वेज वन पूछा जाता है, थर्टी मार्क्स में आपसे लैंग्वेज टू पूछा जाता है। और यहाँ पर सिक्सटी मार्क्स में जो होता है ये थोड़ा सा समझने वाला है, यहाँ पर आपको चूज़ करना पड़ता है, मैथ्स साइंस रहता है एक तो, वन सेकेंड, और यहाँ पर क्या रहता है आपको चॉइस में सोशल साइंस रहता है। तो या तो आप मैथ साइंस चूज़ करेंगे, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर सोशल साइंस चूज़ कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर जो चूज़ करना है वो आप यहाँ पर समझ ही गए होंगे कि पेपर टू में हमें क्या चूज़ करना है। अगर आपको नहीं दिख रहा है साइड में तो एक बार बोल देती हूँ, यहाँ पर सिक्सटी मार्क्स का आपसे जो है मैथ साइंस रहता है और अगर आप मैथ साइंस नहीं चूज़ करते हैं तो आप सोशल साइंस चूज़ करेंगे तो वो भी आपका सिक्सटी मार्क्स का ही रहता है, ठीक। तो इस तरीके से आपका जो है syllabus डिस्कस हो गया, आप सभी समझ ही गए होंगे कि आपसे यहाँ पर क्या-क्या पूछा जाता है। आशा करती हूँ कि आप लोगों को जो कन्फ्यूज़न थे CTET को लेकर वो आपके दूर हो गए होंगे। और यदि आपको कोई भी डाउट रहता है सो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लिया करिए। बाकी हम CTET के लिए क्लासेस जल्दी ही शुरू करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।